प्रवासी श्रमिकों की घर वापसी को लेकर congress नेता प्रियंका गांधी और यूपी सरकार आमने सामने हैं। श्रमिकों की परेशानी को देखते हुए राजस्थान के मुख्यमंत्री Ashok Gaholt ने ट्वीट कर कहा कि उत्तर प्रदेश की सीमाओं पर आगरा और दिल्ली में गाजीपुर में प्रवासी श्रमिकों को लेकर बसें खड़ी हैं, लेकिन लोग अपने प्रदेश को जाना चाहते हैं, लेकिन यूपी सरकार उन्हें प्रवेश की अनुमति नहीं दे रही है। सीएम ने कहा कि प्रवासी कामगारों की परेशानियों से प्रेरित होकर congress नेता प्रियंका गांधी ने यूपी में बस सेवाओं की पेशकश की थी, जिससे कि प्रवासी श्रमिकों को उनके घर तक सुरक्षित पहुंचाया जा सके। इस पर सीएम गहलोत ने ट्वीट कर कहा कि संकट की इस घड़ी में हम सभी को राजनीति को परे रखते हुए इस तरह की पहल का स्वागत करना चाहिए। यह बसें गाजीपुर, दिल्ली, उत्तर प्रदेश की सीमाओं पर खड़ी हैं, जिनमें बड़ी संख्या में श्रमिक हैं। यूपी सरकार चाहे तो मदद कर सकती है। प्रियंका गांधी ने इसीलिए सुझाव दिया था। congress पार्टी की ओर से किराए पर ली गई बसें भी यूपी की सीमाओं पर प्रतीक्षा कर रही है, जिन्हें अनुमति देकर राहत दी जा सकती है, जिससे मजदूरों को घर जाने में आसानी हो सके।